Sports से जुड़ी किसी भी छोटी या बड़ी अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें स्पोर्ट्स तक और साथ ही किसी भी नोटिफिकेशन को पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
तो भारत के लिए एक और झटका, पहले शिखर धवन चोटिल होकर इस World Cup से बाहर हुए हैं, अब Vijay Shankar भी बाहर हो गए हैं। Vijay Shankar को जो टो पर गेंद लगा था जसप्रीत बुमराह का अफगानिस्तान मैच से पहले, लेकिन भारत ने उनको रिस्क लेके अफगानिस्तान और वेस्टइंडीज का मैच खिलाया है और अब कहते हैं कि टो जो है वो इतना खराब हो गया है कि ना सिर्फ इस World Cup से बाहर होंगे बल्कि आगे के लिए भी उनको वक्त लगेगा ठीक होने के लिए। और Mayank Agarwal को एक रिप्लेसमेंट के तौर पर बुलाया गया है। लेकिन टीम की चिंता अब यह है कि England से हारने के बाद अगर Bangladesh और श्रीलंका को हल्के में लिया तो ये ना हो कि सेमीफाइनल की टिकट भी भारत के हाथ से निकल जाए। अगर भारत इन दोनों को हराता है तो दूसरे पायदान पर आएगा और हो सकता है सामने तीसरी पायदान पर England आए, यानी कि दो और तीन का अगर सेमीफाइनल होगा तो बर्मिंघम में ही England और भारत का सेमीफाइनल होगा। तो अब सवाल यह भी है कि भारत कल की हार को भी खंगाल रहा है। कल की हार हुई, बड़ी हार हुई, ना सिर्फ हार हुई बल्कि कई सवाल पूछे गए कि भारत ने क्या इंटेंट दिखाया था, क्या भारत पहले दस ओवर में अट्ठाईस रन बनाना वाजिब था, और जो आखिरी दस ओवर में भारत की बैटिंग थी, स्पेशली जब Kedar जाधव और धोनी की पार्टनरशिप चल रही थी, तो उससे क्या हुआ, क्या उससे फ़ायदा हुआ या नुकसान हुआ? क्योंकि जब आप तीन सौ अड़तीस चेज कर कर पाँच ही विकेटें गंवाते हैं और इकतीस रन से मैच हार जाते हैं तो सवाल उठेंगे, सवाल उठाए गए। टीम मैनेजमेंट ने भी ड्रेसिंग रूम में सवाल उठाए कि क्या हमारी इंटेंट सही थी। और इसके बाद ये होगा कि भारत कल के मैच में, Bangladesh के खिलाफ मैच में दो बदलाव शायद करेगा। एक ये है कि भुवनेश्वर कुमार जो अभी तक चोटिल चल रहे थे, अब टीम उनकी फिटनेस को लेकर कॉन्फिडेंट है, शायद वो कुलदीप यादव को रिप्लेस करेंगे ग्यारह में, क्योंकि इस विकेट पर कल India ने देख लिया कि स्पिनर्स को बहुत ज़्यादा मदद नहीं मिलेगी और एक स्पिनर चहल के साथ ही टीम खेलेगी और भुवनेश्वर कुमार होंगे तीसरे फास्ट बॉलर। दूसरा बदलाव Kedar जाधव को लेकर कल ही हमने आ, सवाल उठाए थे कि क्या Kedar जाधव की यूटिलिटी सही है, क्या सात नंबर पर अगर वो बैटिंग करने आते हैं तो वाजिब है, और हो सकता है कि Kedar जाधव को भी कल ग्यारह में दिनेश कार्तिक से रिप्लेस किया जाए, क्योंकि दिनेश कार्तिक के बारे में टीम हमेशा ये कहती थी कि हम उसको एक फिनिशर के तौर पर इस्तेमाल करना चाहते हैं, फिनिशर के तौर पर देख रहे हैं। तो दिनेश कार्तिक Kedar जाधव की जगह शायद कल ग्यारह खेलेंगे और उधर कुलदीप यादव की जगह खेलेंगे ग्यारह में भुवनेश्वर कुमार। ये दो पॉसिबल चेंजेस हैं Bangladesh के खिलाफ मैच में। कहीं ना कहीं भारत ने कल जो आखिरी पाँच छः ओवर की बैटिंग थी उसको सीरियसली लिया है और ये सवाल उठा है ड्रेसिंग रूम में कि हमने कोशिश क्यों नहीं की। हम इकतीस रन से मैच हारे या फिर सत्तर रन से मैच हारे, फर्क नहीं पड़ता, लेकिन क्या हमने कोशिश की थी, क्या हमने ये दिखाया कि हम चैंपियन टीम हैं, हम टोटल के लिए जा रहे हैं? तो ये एक टर्निंग पॉइंट हो सकता है इस World Cup में भारत के लिए, क्योंकि जब हार आती है ना बड़ी टीम के साथ ऐसे मौके पर, जिसे कहते हैं business end of the tournament, जहां एक हार सवाल खड़ा करती है, वहां पर मुझे लगता है कि ड्रेसिंग रूम ने इसे सीरियसली लिया है और वो जानते हैं कि अगर पॉसिबल चेंजेस करने हैं तो अभी करने हैं, आगे जाकर आप चेंजेस नहीं कर सकते। Mayank Agarwal को टीम में रखने के पीछे सोच ये है कि हो सकता है केएल राहुल, जिन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ हाफ सेंचुरी की थी, उनके सलामी विकल्प के तौर पर Mayank Agarwal को रखा जाए कि अगर ज़रूरत पड़े तो क्या Mayank Agarwal और रोहित शर्मा से ओपन कराया जाए। और अगर Rishabh Pant, हालांकि उन्होंने कल अच्छी बैटिंग की, लेकिन अगर Rishabh Pant की यूटिलिटी ना हो तो क्या केएल राहुल को नंबर चार पर खिलाया जाए। तो ये भारत का समीकरण बन रहा है। जैसे मैंने कहा ना, एक हार कभी-कभी टीम को झंझोड़ती है और कभी-कभी टीम को सवाल पूछती है। शायद उन सवालों का जवाब भारत ढूंढ रहा है, क्योंकि हार के अलावा जो सवाल भारत से पूछे गए, जो दुनिया पूछ रही है, क्या आपने सही इंटेंट दिखाया, उसको लेकर टीम शायद आहत है। और विराट कोहली ने भी कल, आपको याद होगा, मैच के बाद कहा था कि हमारा हारने का तरीका बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, हमें ये देखना होगा कि हम अपने रन चेज को क्यों सही तरह से पेश नहीं कर पाए। तो ये यहाँ से अपडेट है, हर अपडेट आपको मिलेगा स्पोर्ट्स तक पर भी, आज तक पर भी, और इसके लिए आप स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।